नमस्कार। आज ऐसे एक खिलाड़ी की बात हम कर रहे हैं जिनके पिता ने उसको क्रिकेटर बनाने की जिद ने अपनी नौकरी छोड़ दिया। एक ऐसे क्रिकेटर जिन्होंने अपने दम पर, अपनी मेहनत पर, अपने पिता की मेहनत पर अपना वो हासिल, मुकाम हासिल कर लिया, जिसका नाम है नीतीश कुमार रेड्डी, जो आंध्रा से आते हैं। फिलहाल इंडिया टेस्ट सीरीज खेल रही है और टी ट्वेंटी का ऐलान हो, हो गया है, जिसमें वह नीतीश कुमार रेड्डी को भी शामिल कर लिया गया है। नीतीश कुमार रेड्डी, हम आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं और उनका पिता का सर्विस जो है राजस्थान में था। पिता अपने पुत्र को क्रिकेटर बनाने की जिद ने अपना नौकरी छोड़ दिया। छोड़ने के बाद उसको क्रिकेटर बना के ही दम लिया। ऐसे पिता को सलाम। दोस्तों, नीतीश कुमार रेड्डी T twenty series में मौका दिया गया है, लेकिन नीतीश को जिम्बाब्वे, इससे पहले नीतीश को जिम्बाब्वे के दौर में भी शामिल कर लिया गया था, लेकिन जिम्बाब्वे दौर जाने से पहले ही उनको बीमार हो गए थे, हार्निया हो गया था। इसके चलते वहाँ उसको डेब्यू करने का मौका उसको नहीं मिला था। फिर 2024 का जो आईपीएल रहा उसमें उसने बेहतरीन प्रदर्शन किया। इसके देखते हुए, इसको देखते हुए उन्होंने टीम इंडिया में मौका दिया गया है कि बांग्लादेश के खिलाफ जो टी ट्वेंटी सीरीज आने वाली है उसमें उसको शामिल कर लिया गया है। हम आपको बता दें कि आईपीएल में कुल मिलाकर उन्होंने 15 मैच खेले हैं। अब 15 मैच में 303 रन बनाए हैं और उनका जो बेस्ट स्कोर है वो छिहत्तर रहा। और 15 मैच में 9 इनिंग में भी उन्होंने गेंदबाजी भी खूब किया है, जिसमें वह तीन विकेट भी लिए हैं। इनका वो आईपीएल का प्रदर्शन है। और 2024 में सनराइज हैदराबाद की तरफ से बहुत ही प्रदर्शन ताबड़तोड़ गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों में बहुत ही बेहतरीन किया था किया था नीतीश कुमार रेड्डी ने। इसी का प्रदर्शन देखते हुए उनको टीम इंडिया में इस बार बांग्लादेश के विरुद्ध उसको टीम में शामिल कर लिया गया है। नीतीश कुमार रेड्डी फर्स्ट क्लास 2020 में ही डेब्यू किया था।
और उन्होंने लिस्ट ए के लिए 2021 में खेले थे। आपको बता दें कि नीतीश कुमार रेड्डी आंध्र प्रदेश से आते हैं। उसका प्रदर्शन 2024 में बहुत ही शानदार रहा। उसको देखते हुए इस बार उसको बांग्लादेश के खिलाफ उसको मौका दिया गया है। इसके पीछे इसका पिता का बहुत ही बड़ा योगदान था, जिन्होंने राजस्थान में सर्विस करते हुए अपने बेटे को क्रिकेटर बनाने के बजाय नौकरी छोड़ के अपने बेटे को क्रिकेटर बनाने के लिए जिद में अड़ा और अपना क्रिकेट, क्रिकेटर बनाने के लिए अपना नौकरी छोड़ दिया और राजस्थान शिफ्ट हो गया अपना परिवार के साथ अपने बेटे को क्रिकेटर बनाने के लिए। आज वो जिस मुकाम पे है बहुत अच्छा है। ऐसे पिता को सलाम है। उम्मीद करते हैं कि इंडिया में और ऐसे पिता पैदा होंगे जिन्होंने अपने बेटे के लिए इतना कुर्बान देंगे और नया ही नया एक से एक, एक मुकाम अपने बेटे के लिए रास्ता बनाएंगे, अपने बलिदान देंगे, पिता, पिता का बल, अपने पिता का फर्ज अदा करेंगे और अपने बेटे को नया मुकाम तक पहुंचाएंगे। नमस्कार।